आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। देश में कोविड 19 से पीड़ित लोगों की संख्या और घटकर तीन दशमलव सात एक प्रतिशत रह गई है। पिछले चौबीस घंटों में करीब आठ हज़ार पांच सौ रोगी इलाज के बाद स्वस्थ हुए हैं। देश में कल तक बयानवे लाख इक्यानवे हज़ार लोग स्वस्थ हुए हैं। इधर प्रदेश में कल कोरोना के एक हज़ार तीन सौ उन्नीस नए मामले सामने आए हैं, जबकि सात लोगों की मौत हुई है। इसके बाद राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या दो लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ तिरानवे और मृतकों की संख्या तीन हज़ार तीन सौ तिहत्तर हो गई। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी बुलेटिन में राहत की खबर यह है कि राज्य में कल तक दो लाख तीन हज़ार दो सौ चौरानवे मरीज़ कोरोना को मात देकर अपने घर पहुँच चुके हैं। इनमें एक हज़ार तीन सौ सात मरीज़ कल स्वस्थ हुए। सबसे ज़्यादा प्रभावित इंदौर ज़िले में कल 412 नए मामले सामने आए। हालाँकि यहाँ कोरोना के मरीज़ तेज़ी से स्वस्थ भी हो रहे हैं। अब तक यहाँ बयालीस हज़ार से ज़्यादा मरीज़ ठीक हो चुके हैं। बैतूल में कल बारह मरीजों को स्वस्थ होने पर डिस्चार्ज किया गया। अनूपपुर से भी राहत की खबर मिली है। यहाँ कल प्राप्त दो सौ चौवन रिपोर्ट में किसी भी व्यक्ति में कोरोना संक्रमण नहीं पाया गया। अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल खिलाड़ी मधुबाला अलावे ने प्रधानमंत्री के कोरोना के खिलाफ जन आंदोलन को अपना समर्थन दिया है। उन्होंने लोगों से कोविड 19 से बचाव के लिए मास्क और सामाजिक दूरी का पालन करने की अपील की है।
कहीं पे भी जाए मास्क लगाइए और कहीं पे जाए कोई सी चीज़ें को हाथ लगाए तो सबसे पहले सैनिटाइजर का प्रयोग करें और जैसे शादी में जाते हो, बाहर जाते हो तो सोशल डिस्टेंस का प्रयोग करें आप। और यही बचाव है कोविड नाइन्टीन के लिए। और जितना डिस्टेंस रखोगे सभी पीपल से जितना बचाव आपके लिए होगा।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया आज शाजापुर दौरे पर रहेंगे। यहाँ दोनों राजनेता नगर पालिका द्वारा किए गए करोड़ों के विकास कार्यों का लोकार्पण करेंगे। हमारे संवाददाता ने बताया है कि शाजापुर पहुँचने पर श्री चौहान और श्री सिंधिया स्टेडियम ग्राउंड में तरणताल, दुपाड़ा रोड पर सुलभ कॉम्प्लेक्स, पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय रसोई नवीन भवन, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, बस स्टैंड नवीनीकरण का भूमि पूजन करेंगे। यहाँ वे आईटीआई मैदान में एक आम सभा को भी संबोधित करेंगे। आज अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस है। इस साल के अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस का मुख्य विषय है पर्वतीय जैव विविधता। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि भारत अनोखी जैव विविधता वाले हिमालय और इसी तरह की कई अन्य पर्वतमालाओं का देश है। एक वीडियो संदेश में श्री जावड़ेकर ने कहा है कि देश की सतत विकास की नीति तय करने में पर्वतों की पारिस्थितिकीय प्रणाली की महत्वपूर्ण भूमिका है।
प्रदेश के मौसम में एक बार फिर बदलाव आया है। भोपाल सहित राज्य के कई जिलों में आज सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। वहीं कई जगहों पर बूंदाबांदी भी हुई। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ की वजह से सबसे पहले झाबुआ में बारिश हुई। मंदसौर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि ज़िले भर में देर रात से ही रुक रुक कर बारिश का सिलसिला जारी है। बेमौसम हुई बारिश से कृषि मंडियों में किसानों की फ़सलें भीग गई हैं। वहीं रतलाम में आज तड़के हल्की बारिश हुई, जिसके बाद दोपहर तक कोहरा छाया रहा। उज्जैन ज़िले में भी मावठे की बारिश से ठंड का असर बढ़ गया है। मौसम विभाग ने एक दो दिन इसी तरह का मौसम बने रहने की संभावना जताई है। पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे कम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस राजगढ़ में दर्ज किया गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। बड़वानी में प्रशासन ने 10 करोड़ रुपए मूल्य की शासकीय भूमि को कब्जा कर बनाए गए शोरूम से आज अतिक्रमण मुक्त कराया। सतना में भी अवैध कब्जे के खिलाफ कार्रवाई की गई है। यहाँ अस्पताल तिराहे की ज़मीन पर चला प्रशासन का बुलडोजर। एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत सागर ज़िले के खुरे में निर्मित हो रहे कृषि यंत्रों को चुना गया है। कलेक्टर दीपक सिंह ने कहा है कि यहाँ निर्मित उत्पादों को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाई जाएगी। कटनी में कल विश्व मानवाधिकार दिवस पर विधिक साक्षरता शिविर आयोजित किया गया। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।